समाज के लिए यह एक प्रेणा दायक समय है जहां लाखो करोडो रुपे शादी ब्याहा में खर्च किये जा रहे हैं अब लागडाउन की चलते सिमित जनों की संख्या में विवा होना खर्चिले विवा को बंद करने का एक अच्छा संदेश है और इसमें हम बहुत खुश हैं यह बात आठोर परिवार में आई नई दुलहन ने वेक्त की मंगलवार को धरम पूरी मे राठोर में परिवार जनों की उपस्तिति में लागडाउन के नियमों का पालन करते हुए विवा करवाया गया नगर के मोहनलाल राठोल के पूत्र एंजिनियर अमोल राठोल का विवा धरमपुरी निवासी किरती राठोल से तै हुआ दुल्हा अमोल राठोल ने बताया कि पंडितों के अनुसार अभी जो विवा का मोरत था इसके पहस्चायत दो वरसे तक कोई मोरत नहीं था इसलिए विवा करना पड़ा अभी आवशक था कोरोना महा मारी संक्रबन के चलते जारी लागडाउन में विवा करना बड़ा मुश्किल परतीत हो रहा था लेकिन परिवार जनों की सहमती और परशासन की स्वीक्रती के बाद में मेरे मातापीता के साथ धरम पूरी पहुचा और वहां मेरी पतनी किरती के साथ उन्हें मातापीता ने हमारा विवा संपन करवाया विवा में भी सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सेटाइजर के उपयोग के साथ विवा के प्रक्रिया एक लकडी के सारे डंडे के सारे मांग भरते हुए वर्माला पहना कर कि इसके बाद में है तो कम से कम जो इनके योपनी बंगर साधी इसकारण हम ने बच्चे कर रहा कि सर्वाइब से परमिशन देने के बाद में तीना आत्मी हम जाके नहीं को ख़ग लेका आएं शाधी करके मंदिर में शाधी करी हमारा रिष्टा करीव एक साल पहले तहीं हुआ था लेकिन कोरोना वायरस की वैसे इसको कोस्पन करना करने का एक वजय है कि हमारी साधी अगले दो वर्स तक नहीं थी कुंडली के साथ इस वाए से हमको अभी साधी करने पड़ी और लिमिटेट परसंस में यह साधी करने सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें झाल